बच्चों के विवाह को लेकर एक और दिन आपके लिए आ गया है जो कि बहुत ही शुभ है। 26 दिसंबर को मंगलवार का दिन, उस दिन है पूर्णिमा। तो मार्गशीर्ष की पूर्णिमा है उस दिन। ये दिन बहुत शुभ है। मार्गशीर्ष का महीना वैसे भी विष्णु भगवान को बहुत प्रिय है, कृष्ण भगवान को बहुत प्रिय है। इसलिए एक दिन और आ गया है आपके पास कि आप इस दिन जो भी उपाय करेंगे वो अचूक होगा, क्योंकि आप जानते हैं कुछ दिन ऐसे होते हैं जिन दिनों में अगर कोई छोटा सा भी उपाय कर लिया जाए तो वो एकदम सौ प्रतिशत सफल होता है। आगे पीछे की दिनों की बजाय अगर आप किसी विशेष दिन में कोई उपाय करते हैं, क्योंकि उन विशेष दिनों में कुछ विशेष ऊर्जाएं, शक्तियां भगवान की इस पृथ्वी पर भ्रमण करती हैं जो कि आपकी तुरंत मनोकामना पूर्ण करती हैं। बात करेंगे 26 दिसंबर के पूर्णिमा के दिन की। यहाँ आके मार्गशीर्ष का महीना समाप्त हो जाएगा और इसके साथ ही साल 2023 की ये आखिरी पूर्णिमा होगी। तो जो उपाय बता रही हूँ वो बता रही हूँ हमारे उन बच्चों के लिए जिन बच्चों के विवाह में देरी हो रही है और माता-पिता पूरी तरह से परेशान हैं, और वो बच्चे भी परेशान हैं जिनके विवाह में देरी हो रही है। देखिए, सभी को पता है कि जब बच्चों की उम्र निकलने लगती है विवाह वाली तो माता-पिता परेशान होते हैं, बच्चे खुद परेशान होते हैं। उनको समझ में नहीं आता कि हम इस समस्या का समाधान कैसे करें। और समाज में जो एक बात होती है आपके विवाह को लेकर, उसका सामना कैसे करें। बहुत पेचीदा मामला हो जाता है, बहुत परेशानी वाला समय होता है वो। तो ऐसे में आप पूर्णिमा के दिन एक काम छोटा सा करें। माता-पिता या बच्चे कोई भी इस कार्य को कर सकता है। अगर बच्चों को फुर्सत ना हो तो माता-पिता भी ये उपाय कर सकते हैं। आपको करना क्या होगा, सुबह में नहा धो लीजिए। नहा धो के कोशिश करें कि कोई एक पीला वस्त्र पहन लें उस दिन, पूर्णिमा का दिन होगा। अगर नहीं हो तो कोई चिंता ना करें, कोई दूसरा गुलाबी कलर का या आ, किसी और हरे कलर का, ग्रीन कलर का कोई कपड़ा पहन सकते हैं आप। आ, अब इसके बाद से आप अपने पूजा घर में सबसे पहले एक दीपक प्रज्वलित करिएगा और दीपक प्रज्वलित करने के बाद वहाँ हाथ जोड़ के नमस्कार करके बच्चे के विवाह की कामना को लेकर उपाय करने का और उसे सफल करने का प्रार्थना करें। अब घर से कुछ थोड़ी सी सामग्री ले लीजिए, जैसे कि एक लोटा जल ले लीजिए, थोड़ा सा सिंदूर ले लीजिए। रोली नहीं चाहिए, सिंदूर जो महिलाएं अपनी मांग में लगाती हैं वो सिंदूर हमको चाहिए, पीला वाला, ऑरेंज वाला। और इसके साथ ही चाहिए एक मोली का धागा। आप गट्टा ले लीजिए मोली का धागा, वहाँ पर आप तोड़ सकते हैं। और इसके साथ चाहिए आपको चार लौंग, चार लौंग ले लीजिए और चाहिए हल्दी थोड़ी सी, या तो पाउडर लीजिए हल्दी थोड़ा सा, या फिर दो गांठ ले लीजिए हल्दी की। ये चीज़ें लेकर आपको आपके घर के पास कोई मंदिर हो, वहाँ पर पीपल हो, तो वहाँ पर आपको जाना होगा। और अगर पास पड़ोस में कोई पीपल हो या कहीं कोई पार्क में लगा हो तो वहाँ पर भी जा सकते हैं। मेरा कहने का मतलब ये है कि जो भी पीपल हो, जिसके पास भी आप जाएं तो वो पूजनीय पीपल होना चाहिए। जैसे कि लोग मंगलवार को, शनिवार को, पूर्णिमा को, अमावस्या को दीपक वहाँ पर करते हों, पूजा करते हों जिस पीपल की, उस पीपल में जाएं। वहाँ पीपल पर जाने के बाद आपको दो पत्ते ले लेने हैं पीपल के, साफ और बड़े पीपल के पत्ते ले लीजिए। अब दो पत्ते लेने के बाद आपके पास जो लोटा जल है उसको अर्पित कर दें वहाँ पर, और थोड़ा सा जल यानी कि बिल्कुल एक दो चम्मच जल उसमें से बचा लीजिए। और अब आपके पास जो सिंदूर है उस सिंदूर में थोड़ा सा पानी डाल के इसे पेस्ट बना लीजिए। आपके पीपल के पत्ते पर ही कोई अन्य अलग से पत्ता लेके उसके ऊपर पेस्ट बना लें। और पेस्ट बनाने के बाद वहाँ पर ही पीपल की ही लकड़ी, कोई छो, छोटा सा टुकड़ा पड़ा हो वहाँ से गिरा हुआ पीपल का, वो आपको उठा लेना है। यानी कि पीपल का ही छोटा सा एक लकड़ी का टुकड़ा आपको लेना है। और लेने के बाद इस सिंदूर से अब आपको आ, सबसे पहले ऊपर एक स्वास्तिक का चिन्ह बनाना होगा। जो डंडी का साइड होता है, चिकने भाग की भाग में डंडी साइड में सबसे पहले ऊपर स्वास्तिक का चिन्ह बना लीजिए और उसके नीचे एक पत्ते पर आप अपने जीवन साथी का नाम लिखिए। अगर तो आप जानते हैं जिससे आपकी बात चल रही है, जहां आप चाहते हैं कि आपका रिश्ता वहां हो जाए, या मान लीजिए आप किसी को प्रेम करते हैं और चाहते हैं कि मेरा प्रेम विवाह हो जाए, तो आप उसका नाम उस पत्ते पर लिख दीजिए। ऊपर स्वास्तिक का चिन्ह और नीचे उस व्यक्ति का नाम लिख दीजिए। अगर बेटियां हैं तो सामने लड़के का नाम लिख दें और अगर बेटे हैं तो सामने लड़की का नाम लिख दें। माता पिता हों तो वो भी एक पर सामने जहाँ रिश्ते की बात चल रही है वो नाम लिख दें। मान लीजिए कोई भी आपको पता ही नहीं है, किसी का नाम कुछ भी, कोई रिश्ते की बात चल ही नहीं रही है, तो कुछ ना लिखें। स्वास्तिक का चिन्ह बनाने के बाद जीवन साथी लिख दें उसके नीचे। जीवन साथी लिखने के बाद दूसरा पत्ता लीजिए, उसके ऊपर भी ऊपर स्वास्तिक का चिन्ह बनाएं और नीचे आप अपना नाम लिख दें। यानी कि माता पिता हों तो अपने बच्चे का नाम लिख दें, बेटा या बेटी का, लड़के और लड़कियां हों तो वो खुद का नाम लिख दें। अब ये दो पत्ते आपके पास सिंदूर से लिखे हुए हो गए। इन दोनों पत्तों पर आपको जो आपके पास दो लौंग, चार लौंग हैं आपके पास, दो लौंग एक पत्ते पर रखें, दो लौंग एक पत्ते पर रखें और दोनों पत्तों पर दो दो लौंग रखने के बाद उसके ऊपर डालें जो हल्दी आप लेके आए हैं पाउडर, दो चुटकी एक पत्ते पर डालें और दो चुटकी एक पत्ते पर डालें। और अगर हल्दी की गांठ लेके आए हैं तो एक गांठ इस पत्ते पर रखें और एक गांठ इस पत्ते पर रखें। रखने के बाद इसको रोल कर लें, बिल्कुल जैसे कि बीड़ी का रोल होता है उस तरह से लंबा लंबा रोल कर लें। रोल करने के बाद इसके ऊपर मोली का धागा आप लपेट दीजिए। दोनों ही एक तरह से बंडल से ये रोल किए हुए तैयार हो जाएंगे। दोनों को हाथ में लेके विवाह की कामना करते हुए, माता पिता हों तो बेटा या बेटी के नाम से, और अगर बच्चे हों तो वो खुद अपने नाम से प्रार्थना करते हुए, जो जीवन साथी वाला यानी कि सामने वाले व्यक्ति के नाम का जो बंडल है आपके पास, जो रोल किया हुआ है, उसे तो आपको वहीं पीपल की जड़ में छोड़ देना है। उसके ऊपर एक कोई छोटा सा कोई पत्थर का टुकड़ा या कोई चीज़ ऐसी हो जो उसके ऊपर रख दें आप, ताकि वो इधर उधर ना हो। वो पीपल की जड़ में छोड़ दीजिए। और जो आपके खुद के नाम का है उसे आप घर ले आएँ। जो आपके खुद के नाम का पत्ता है पीपल का, उसे घर ले आएँ, और जो सामने जीवन साथी के नाम का है उसे वहीं पीपल में मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करते हुए छोड़ दें। जो घर लेके आएँ उसे ला के घर में और आपके पूजा घर में रखें। हनुमान जी का चित्र हो तो उसके सामने रख दें और रखने के बाद हनुमान चालीसा का पाठ करें एक बार और तुरंत विवाह की प्रार्थना करें। और इसके बाद से उस पत्ते को वहाँ पड़ा रहने दें। अगले दिन सुबह उठा के उस पत्ते को आपको पानी में प्रवाहित करना है। अगर पानी की व्यवस्था ना हो आपके तो आप एक बर्तन लीजिएगा, उस बर्तन में इस पत्ते को जो रोल किया हुआ है इसको उसमें डुबो दीजिए और फिर अगले दिन सुबह इसको भी ले जाके जहां आपने पहला पत्ता छोड़ा है उसके पास लोटा पानी का जल डालते हुए इस पत्ते को भी वहां डाल दीजिए, छोड़ दीजिए। और दोनों पत्तों के पास एक बार हनुमान चालीसा का पाठ कर दीजिए अपनी मन, विवाह की मनोकामना पूर्ति की प्रार्थना करते हुए। या माता पिता भी ऐसा कर सकते हैं। आप करके देखिए, तुरंत विवाह योग बनेगा, शीघ्र बच्चों का विवाह हुआ है। पूर्णिमा का अचूक उपाय है। वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर करें। कमेंट बॉक्स में श्री हनुमते नमः जरूर लिखें। Thanks for watching.